पाजी चलो मान लेते हैं कि इस न्यूयॉर्क पिच के टेम्पलेट के हिसाब से टीम इंडिया खेल रही है, तो इस लिहाज से सबसे ज़्यादा प्रेशर कौन सा बल्लेबाज इंडियन टीम का झेलेगा कि वो एक रिस्पेक्टेबल कॉम्पिटिटिव डिमांडिंग टोटल तक पहुंच पाए?
पहले तीन बैट्समैन बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बाद है अगर पहले तीन बैट्समैन शुरू के आठ नौ ओवर में आउट हो गए तो आप कुछ भी टोटल बना लीजिए, वो बड़ा मुश्किल होगा रियल टारगेट देने का। लेकिन अगर पहले तीन बैट्समैन अपने आप को बचा के निकल जाते हैं, मैं फिर बात करूंगा पिच को मद्देनज़र रखते हुए, तो फिर कोई बात बनती है। लेकिन अभी हम बहुत जल्दी कर रहे हैं, बहुत सारी बातें कर रहे हैं। जितने भी हमने मैच देखे हैं, ये पिच आसान नहीं है बल्लेबाजों के लिए, ये नाइटमेयर वाली पिच है और आगे गेंदबाज भी कोई आसान नहीं है। पिछले मैच को छोड़ दो जो पाकिस्तान ने किया है, आई मीन आपने एक ओवर में सत्रह रन दे दिए और सात वाइड बॉल फेंक दिए। ये एक्सपेक्ट हम पाकिस्तान से नहीं करते, पर उनकी अनप्रडिक्टेबल टीम है। जो आकाश कहता है मैं सौ प्रतिशत हूँ, जब वो नीचे गिरते हैं तो बहुत ज़्यादा जोर से बाउंस बैक करते हैं, ये उनकी तारीफ होनी चाहिए।
वैसे ना क्रिकेट की यहाँ पे एक्चुअली फिलोसफी सिर्फ जस्ट फॉर दैट सरफेस, वो टी ट्वेंटी क्रिकेट फिलोसफी को थोड़ा it's been turn on its head, कि अमूमन आप कहते हैं टीम में एक या दो मैक्सिमम एंकर्स टी ट्वेंटी में, उससे ज़्यादा एंकर नहीं चाहिए, बाकी सारे स्ट्राइकर होने चाहिए। इस ग्यारह के अंदर जब आप बैटिंग लाइनअप देखते हैं, खासतौर से उस पिच को देखते हैं, आप कहते हो भैया सारे एंकर होने चाहिए, इनमें से एक दो हैं जो कोई पिटाई कर ले, जिसमें एक ऋषभ पंत है, दूसरा सूर्य कुमार यादव है, बाकी सब यार प्लीज संभाल संभाल के खेलो, ताकि एक एंड आप अगर संभाल के रखते हैं तो ऋषभ पंत के पास लाइसेंस रहेगा। अगर वही तीन विकेट गिर गए तो फिर, फिर ऋषभ पंत भी ऋषभ पंती तो नहीं दिखा पाएगा ना, और फिर उसको भी तमीज़ से एकदम खेलना पड़ेगा। फिर शिवम दुबे को भी लगेगा कि नहीं यार, I need, Hardik Pandya के पास ताकत है मारने की, पर आप यही चाहते हैं कि हार्दिक पंड्या नौवें ओवर में बैटिंग ना कर रहा हो। अगर if is batting in the ninth over then it does not matter कि उसके पास कितनी एबिलिटी है चौके या छक्के लगाने की, क्योंकि Exactly exactly.
then you are in trouble.
इसीलिए यहाँ पर इस शो में हमारे पास एक ही एंकर है, मैं हूँ, एंकरिंग कर रहा हूँ, <laughs> और ताकि बाकी सब जो है बड़े बड़े शॉट्स लगा सके। बट आपने ऋषभ पंत की बात करी, नंबर तीन पर खेल रहे हैं, सबसे ज़्यादा अगर डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन है जिसकी कैपेबिलिटी है तो शायद सूर्या और ऋषभ पंत हैं, बट ये सभी अगर हम देखें तो एक दो तीन चार, क्या उनके पास उतना मौका होगा या आपको लगता है कि अगर ये सबसे डिस्ट्रक्टिव प्लेयर्स हैं तो अगर बैक एंड पे आएँ तो कम से कम बॉल थोड़ा पुराना होगा, थोड़ा और यूज टू होगा, तो शायद उनके पास ज़्यादा एबिलिटी है, और हम आज ये कहें कि हार्दिक को तीन पे खिला ले, चार पे खिला ले, ऊपर खिला ले, और ये सब बल्लेबाज नीचे हों ताकि वो आखिरी के पांच ओवर एक्सप्लॉइट करें।
देखिए टीम का जो कॉम्पोजिशन जो तैयार किया गया है, ऑफकोर्स सिर्फ न्यूयॉर्क को मद्देनज़र रख के तो नहीं किया गया था। इस पिच का भी किसी को आइडिया नहीं था कि ऐसे खेलने वाली है। जैसे वेस्ट इंडीज़ जहन में है कि फाइनल कहाँ पे होना है।
तो जो टीम का कॉम्पोजिशन है इससे ज़्यादा आप कुछ कर नहीं सकते वेरी ऑनेस्टली। आपको कोई लेफ्ट हैंडर चाहिए तीन पर, अगर आप, चलो मैं कह रहा हूँ तीन पे अगर आप ऋषभ पंत को नहीं रखोगे तो किसको रखोगे? आप सूर्या को रखोगे, और सूर्या को रखोगे तो वो दोनों तो एक जैसा खेलने वाले खिलाड़ी हैं। अब उनको अगर आप नीचे धकेलते हो तो फिर शिवम दुबे या हार्दिक पंड्या को तीन पे भेजोगे, I don't think that's going to happen. पर एक और चीज़ वी मस्ट नेवर फॉरगेट कि हम जिन खिलाड़ियों की बात कर रहे हैं, uh, वो सूर्य कुमार यादव वो आईसीसी टी ट्वेंटी आई रैंकिंग के नंबर वन पे कहीं बैठे होते हैं, uh, विराट कोहली, Rohit Sharma, ये तो मतलब प्रॉपर विश्व विजेता हैं, जहाँ पे भी गए हैं बहुत काम की उन्होंने किया है, बहुत नाम उन्होंने किया है। ऋषभ पंत, इतना तो हमें उन पे भरोसा जताना पड़ेगा कि दे अंडरस्टैंड द कंडीशंस. और एक्चुअली टी ट्वेंटी क्रिकेट में पच्चीस तीस बॉलें खेलनी होती हैं। हम ये नहीं कह रहे कि आपको एक सेशन पूरा निकालना है, बड़ी डिफिकल्ट कंडीशंस हैं उसके बाद देखेंगे। अगर आप शुरुआत में जब भी बैटिंग आती है, अगर आप थोड़ा सा गेम को डीप ले जाएं, अगर second half of the T twenty innings में if you are still there, और फिर फर्क नहीं पड़ता है, फिर you start taking control of the game. तो उतना आपको इन्हीं लोगों से एक्सपेक्ट करना पड़ेगा, and I am sure they will do it also, कि आप इतने एक्सपीरियंस के साथ आए हैं तो नेविगेट करना आपको आना चाहिए कि आप अगर पिटाई कर सकते हैं तो थोड़ी देर तो संभल के भी खेल सकते हैं। ऐसा इतना मुश्किल काम तो डिफेंस करना तो उतना मुश्किल नहीं होना चाहिए ना।
पर कपिल भाजी, जैसे आकाश भाई कह रहे हैं कि डिफेंस करना इतना मुश्किल नहीं होना चाहिए, बट
मेरे लिए बहुत मुश्किल था, तो मैं नहीं,
अब पाजी आप मारते इतने छक्के थे, वो
पाजी के लिए तो।
क्योंकि ये आकाश के लिए डिफेंस करना बड़ा अच्छा था, हम जैसे को आता ही नहीं है तो हम क्या करें उसमें।
एडी हेमिंग्स अभी बेचारा रो रहा है।
हाँ, जब मुश्किल सिचुएशन आती है तो आपको वो अपना जो नेचुरल गेम है उसको चेंज करना पड़ेगा, चाहे कोई भी हो।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।